कल से पूरे देश में लॉकडाउन का एलान हुआ है और जिस तरह से पूरी दुनिया के अंदर करोना फैल रहा है उसको देखते हुए लॉकडाउन का ये निरने बहुत ज़रूरी था अगर हम लॉकडाउन नहीं करते और अगर ये महामारी बहुत बुरी तरह से पूरे देश में फैल जाती तो बहुत जादा तकलीफ पूरे देश में हो सकती थी अभी भी हम देख रहे हैं कि किस तरह से देश भर में केसिस बढ़ते जा रहे हैं उनको रोकने की ज़रूरत है पिछले 24 घंटे में दिल्ली में 5 नए केस आये हैं जिसमें से एक केस फॉरें से आये वे वेक्टिका है और बाकी 4 केस जो हैं उनके आसपास के परिवार के लोगों के संक्रमित हैं तो टोटल दिल्ली में 35 केस हो गए हैं अब इसको किसी भी तरह से अपने को बढ़ने नहीं देना ये बहुत जरूरी है इस लॉकडाउन में एक तरफ तो अपने को घर में रहना है और दूसरी तरफ सरकार की जिम्मेदारी है कि हम आपको जो एसेंशल चीज़े हैं जो जि भैया आसानी से होती रहें उसमें आपको कोई तकलीफ ना है किसी तरह की तकलीफ ना है तो एक तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के फिर से विंती कर रहा हूं कि प्रधान मंतरी ने जो लॉकडाउन का एलान किया ये सब लोग सब लोग इसका अच्छे से पालन करें घर से कोई बाहर ना निकले जब तक बहुत जादा केवल सब्जी खरीडने के लिए दूद खरीडने के लिए केवल इस चीज के लिए अपने पडोस के अंदर जो भी दुकान है वहां तक अगर जाना हो तो जाएं अदवाइस घर से बाहर कोई ना निकले अब essential services को चलते रहने के लिए उनको हमने pass देने का arrangement किया है वो pass कैसे ले सकते हैं सुभे मैंने इसके बारे में सारा तरकीब से बताया था मैं एक बड़ी फिर से बता देता हूँ जो जो सरकारी सेवाई हैं बिजली है पानी है इस तरह की जो जो सरकारी सेवाई हैं सरकारी इस्पताल हैं वहाँ पे employees के पास अपने अपने identity card होंगे सरकारी दफ्तरों में ऐसे लोग जब कई ठेके पर काम करने वाले मजदूर हैं कई contract employees हैं जिनके पास सरकारी ID नहीं हैं उनके बारे में मैं बताता हूँ अभी तो जिनके पास सरकारी ID हैं वो अपना ID ग्रत के रास्ते में कहीं भी अगर police मांगती हैं उनको अलाव कर दिया जाएगा जो private hospitals हैं उनके अश अपने private hospitals के ID होंगे वो भी चलेंगे जो मीडिया वाले हैं उनके अपने मीडिया के आईडी होंगे वो भी चलेंगे जिन लोगों के पास अपने आईडी नहीं है चाहे वो सरकारी विभाग में काम करते हों चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में काम करते हों चाहे वो दूसरे प्राइवेट जैसे दूद देने का काम करता है सबजी बेचने का का करता है, मंडी में सबजी लाने का काम करता है, किसान है जो मंडी के अंदर सबजी ले जाने का काम करता है, दवाईयों की दुकान वाला है, दवाईयों की मैनिफेक्चरिंग यूनिट है, मोटे मोटे तोर पे अगर हम देखे तो पांच किसम की मोटे मोटे तोर पे essential services निकल क कि दुकान, रोजमर्रा की ज़रूरतों की, जैसे साबून हो गया, तूथ-पेस्ट हो गया ये, और दवाईईों का समान. इन पाँच चीजों से संबंदित दुकाने या ट्रांसपोर्ट करने का सारी विवस्था या मैनिफेक्चर करने की विवस्था या उनको स्टोर करने की विवस्था ये सारी चीजे एसेंशल सर्विसेज में आएंगे और यह सारी essential services हम लोग चाहते हैं कि ये अच्छे से चलती रहे हैं तो इसके लिए इन सारे लोगों को pass की जरूरत है जो लोग भी इन सारी essential services के manufacture में लगे हुए हैं transportation में लगे हुए हैं storage में लगे हुए हैं warehouses में लगे हुए हैं कर रहे हैं मैं आपको इक नंबर दे रहाएं नंबर हैeseswater bewusst पर आप फोन करके आपको बता दिया जाएगा फोन करके बताएंगे कि आप क्या चफिन्स देते हैं और आपको पता दिया मेरी आप से विंती है, 1031 जनरल हेलप लाइन नमबर नहीं है, इस पर जनरल फोन कॉल मत करियेगा, ने तो ये नमबर इतने फोन कॉल अगर आने लगे तो ये नमबर ही जैम हो जाएगा, केवल वो essential service वाले लोग जो essential service दूद देने का काम करता है सबजी देने का काम करता है, किराने की दुकान का काम करता है रोजमर्रा की जरूरतों का, दवाईयों का, मास्क का, इन सब चीज़ों का जो काम करते हैं केवल वही लोग अपना पास लेने के लिए इसके उपर फोन करें 1031 के उपर बाकी लोग अभी फोन ना करें मेरी आप सब लोगों से विंतिये ताकि सब को जल्दी से जल्दी हम दूसरा एक बहुत जरूरी है कि जो लोग ये तो था एसेंशल सर्विस प्रोवाइड करने वालों के लिए जो आम जनता है जिसे समान खरीदना है दूद खरीदना है सबजी खरीदनी है किराने का समान खरीदना है उन लोगों को पास की जरूरत नहीं है वो अपने आसपास अपनी कॉलोनी के अंदर जो भी किराने की दुकान है अपने घर से उतर के किराने की दुकान तक जाने के लिए आपको किसी पास की जुरूट नी है वो आपको एलाव किया जाएगा तो अगर आपको कोई भी छोटी-मोटी चीज़ खरेदीन है आप पैदल अगर अपने घर से बाहर निकल के अपनी आसपास की दुकान पे जाके सबजी खरीदते हैं, दूद खरीदते हैं किराने की दुकान पे जाते हैं दवाई खरीदते हैं आपको कोई मना नहीं करेगा आप पैदल अपने वहाँ पे जाके यह कर सकते हैं एक कल मैंने पढ़ा था जगे जगे और सुनने में आया था कि कुछ डॉक्टर्स को और नर्सेज को कुछ इलाके के अंदर उनके मकान मालिक उनको घर से निकालने की धंकी दे रहे हैं उनका मकान मालिक को कहना है कि यह डॉक्टर्स और नर्सेज 24 घंटे करूना के मरीजों के बीच रहते हैं तो इसलिए इनको करूना हो गया होगा और अगर यह यहां रहेंगे तो मकान मालिक को भी करूना हो जाएगा इसलिए उनको निकाल रहें यह बिलकुल बरदाश्त निकिया जाएगा यह गलत है उन मकान मालिकों को मैं कहना चाहता हूँ कि अगर कल को खुदा ना करे भगवान का काम कर रहे हैं हमारी जिंदगी बचा रहे हैं सभी मकान मालिकों से निवेदन है कि हमें इनको सलाम करना चाहिए इनका शुक्रियादा करना चाहिए सारे देश को शुक्रियादा करना चाहिए इन लोगों का बहुत अच्छा काम करना है अगर ये लोग इंफेक्ट हुए त तो हम लोग इनकी सेवा करेंगे हम लोग इनको ठीक करेंगे और अगर कोई मकान मालिक फिर भी नहीं माना तो हमने ओर्डर्स कर दिया है दिल्ली सरकार ने ओर्डर्स कर दिया है दिल्ली पुलिस इसके उपर सक्से सक्त कारवाई करेगी और ऐसे मकान मालिकों के खिलाफ सक्स लाख लोगों को हर व्यक्ति को साड़े साथ किलो राशन फ्री दे रहे हैं हम साड़े आठ लाख परिवारों को पांच-पांच हजार पेंशन दे रहे हैं लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग है जो इसके दाइरे से और लोगों के जिनको पेंशन नहीं मिलेगि ऐसे लोगों के जिनको बिल्कुल खाने की भुख्मरी के कगार पे हैं हम इन चाहते कि एक तरफ करोना से तो बच जाएं और भुख्मरी का शिकार हो जाएं तो मेरी हम लोगों ने कई जगे Silence के अंदर उनके लिए लंच और डिनर का इंतिजाम किया हुगा है उनको हम खाना खिलाते हैं लेकिन अब लोगों के संख्या बढ़ रही है जो खाना खाने वालों की तो आप चिंता मत कीजिए मैंने ओर्डर दे दिये हैं और ऐसे स्थानों की संख्या बढ़ाई जा रही है पूरी दिल्ली के अंदर अब कई स्थानों के उपर हम खाने का इंतिजाम करेंगे वहाँ पे भी सोशल डिस्टेंसिंग का मुझे बताया गया है कि अच्छे से पालन किया जा रहा है लाइनों में जो लोग खड़े होके खाना ले रहे हैं वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग का भी हम फालो कर रहे हैं और इनकी संख्या भी बढ़ाई जा रही है लेकिन सरकार जितना मरजी कुछ कर ले सरकार तब तक सफल नहीं हो सकती जब तक समाज और देश साथ नहीं देता मेरी आप सब लोगों से फिर से विंती है ये बहुत पुन्य का काम है नवरात्रों के दिन चल रहे हैं आप लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में अपने अपने इलाके के जिम्मेदारी लेजिए आप जिम्मेदारी लेजिए कि मैं अपनी कॉलोनी के अंदर पडोस की जुगी बस्ती के अंदर पडोस की कच्ची कॉलोनी के अंदर मैं इस इलाके के जिम्मेदारी ले रहाँ यहां किसे को भूखे नहीं सोने दूँगा और आप ensure कीजिए कि सब लोगों को खाना मिले जिन जिन लोगों को भगवान ने जिन्दगे में कुछ दिया है वो सब लोग ये जिम्मेदारी लें कि भगवान ने हमें दूसरों के काम आने के लिए सब कुछ दिया है ये पुन्य का काम है और ये ही सच्ची देश भक्ती है जैहन